गणेश करना क्या चाहता है?
गणेश हिंगोल से युद्ध करते हुए उसे मंदिर के भीतर ले जा रहा है।
बस इतनी शक्ति थी बालक, बंध गए ना मेरे पास में। अब बोलो, कैसे करोगे तुम मेरा अंत?
मैं क्यों करूंगा? मैं तो एक भोला आबोध बालक हूँ जिसे पाश में बांध कर तुम कष्ट पहुंचा रहे हो। अब तो तुम्हारा अंत उनके हाथों होगा जो मेरा कष्ट सह नहीं सकती। माँ!
सती की शक्ति का एक स्वरूप जो अपने पुत्र की पुकार को कभी अनसुना नहीं कर सकती।
प्रभु, आपकी मुस्कान ये दर्शा रही है कि कुमार विनायक और कुमार कार्तिकेय मकरंद शक्तिपीठ को जागृत करने में सफल हुए।
आनंदी, मकरंद में स्थापित देवी का ये स्वरूप शक्ति का सबसे प्राचीन स्वरूप है, जिसका सहज अनुमान और प्रतिक्रिया संसार के सभी अन्य जीवों से तीव्र है, क्योंकि शक्ति का ये रूप ज्ञान और चेतना की पराकाष्ठा है।
प्रभु, माता के इस स्वरूप को किस नाम से जाना जाता है?
इसके लिए तो मैं सीमा में बंधा हूं नंदी, क्योंकि एक पुत्र ने अपनी माता को रक्षा के लिए बुलाया है। अब वो अपनी माता को क्या नाम देता है वो उस पर निर्भर करता है।
कौन है ये जिसने मेरे पास को एक ही क्षण में भंग कर दिया है?
आपके इस रूप का दर्शन प्राप्त करके मैं और ज्येष्ठ धन्य हो गए माँ। आपने हिंगोल दानव का वध करके मेरे प्राणों की रक्षा की। आज से संसार आपको Hinglaj Mata के नाम से जानेगा।
माता, देवी सती का कौन सा भाग इस इस शक्तिपीठ में उपस्थित है?
देवी सती का कपाल, सती का ब्रह्मरंध्र यहाँ उपस्थित है।
ब्रह्मरंध्र?
हाँ, ब्रह्मरंध्र जो व्यक्ति की चेतना को नियंत्रित करता है। मृत्यु के पश्चात इसी मार्ग से व्यक्ति की आत्मा मुक्त होती है। मृत्यु के पश्चात कपाल क्रिया में इसी स्थान पर प्रहार करके आत्मा को परमात्मा से मिलने का मार्ग दिया जाता है, ताकि दैहिक विघटन हो सके और आत्मा दूसरे शरीर को धारण करने के लिए अग्रसर हो सके। तुमने इस शक्ति पीठ को जागृत करके चेतना से जुड़ी उन ऊर्जाओं को सक्रिय कर दिया है जो Devi Parvati के पुनर्जन्म में सहायक होंगी। अब ये ऊर्जा भारत के दक्षिण दिशा की ओर अग्रसर होगी, जहां Devi Parvati शीघ्र ही मानव रूप में जन्म लेगी। तुम्हारी ये यात्रा संपन्न हुई। अब तुम्हें अगली शक्तिपीठ की यात्रा के लिए सज्ज होना चाहिए। सफल भव।